रतलाम शहर के कसेरा बाजार बरतत बाजार में नकली नोट छापने वाले दमपती का आज रतलाम पुलिस द्वारा पुलिस कंट्रोल रूम पर रतलाम एस्पी गौरवतिवारी द्वारा प्रेस कॉनफरेंस कर परदाफाश किया गया रतलाम में रहने वाले राहुल कसेरा अपनी पतनी मेखा कसेरा वो गुजराद पुलिस ने कच्छ शहर से नकली नोट चलाने और नकली नोट के साथ कच्छ के गुजराद से घिरफतार किया था जिसकी जानकारी रतलाम पुलिस को सोशल मीडिया के माध्यम से पता चली थी उसके बाद रतलाम पुलिस ने भी राहुल कसेरे के घर पर चापमार कर नोट चापने के उपकरन लेप्टॉप प्रिंटर नोट के कागज नकली नोट दो हजार वब पानसो के नोट और 900 ग्रा दिन का है जहाँ पर साथ दिन के बाद रतलाम पुलिस उन्हें प्रोटेक्शन वारेट के जरिये रतलाम भी लाएगी तथा आगे नकली नोट के रैकेट का मामला भी पता करेगी उक्तजानकारी रतलाम एस भी गौरवतिवारी द्वारा प्रेस्वारता में बताई गई है कल रतलाम पुलिस को वीडिया के मातेम से जाधारी लगी थी कि रतलाम निवासी रहुल पिता फिशन वारेट का सेरा और उनकी पत्नी मेगा का सेरा को गुजरात की पुलिस ने गुज में नकली नोट के साथ बखाया है इस मामले को देखते हुए पहले तो उहाँ पर जब किया कि राहुन कसरा नामक वेक्ति कसरा बजार का रहने वाला है उसकी बिसिस बने लोगों ने बहुत दबिश देकि इसके घर की तलाशी ली तो इसे घर से कई सारी चीजें ऐसी मिली जो संदिक्ध है जिसे इनके हर पर प्रिंटर और कम्प्यूटर और सॉफ्ट पैंडर करने की मशीन और नोट नोट पर जो सीरियल नंबर लिख आते हैं वह भी प्रिंट करने की मशीन प्लस इसके अलावा इंके पास से ब्लाइक पेजिस जो की है तो एफो ऐस नहीं का तिकमें च्ड़ा जहादा है नोट के परावर के थिकने उस तरह के पैजिस इनके पास से म इसके अलावा सोने के आभूशन जो है लगभग 920 ग्राम सोने के आभूशन है और लगभग 1.5 किलो के चांदी के आभूशन है इन चीजों को पुलिस ने जब किया है और इनके खिलाब मार्थाना वाड़ा शौक में अपराज दमांग एक सो पांच पटे 21 दाराब 489 A, 489 C और 489 D, IPC के अंतर के पांबला पंजिवत किया गया है राहूल कसेरा और बेगा कसेरा के खिलाब ये दोनों ही गुजराद पुलिस ने ने गिरफ्तार किया है इनको पहुँ चलती हम लोग ले के आएंगे प्रटेशनल वारेट पे और इनसे विस्टिप पूस्ताज की जाएगी तो अभी तक तो दो ही लोग और भी बनाया है हम लोगोंने लेकिन अभी शुमयकर किछना क कियानन न्यूस के लिए रतलाम से सुल्तान किर्मानी की रिपोर्ट